मोधी सरकार के आज आखरी और छोटे बजट के पेश होने के बाद देश में किसानों के साथ साथ नौकरी पेशा तक के लोगों में काफी खुशी देखनों को मिली है। अब आयकर नहीं देना पड़ेगा जो कि पहले धाई लाग रुपए तक था। सीधे तोर पर इस बजट में समाच के हर वर्ग को खुश किया है। तो आएए जानते हैं सरकार की इस वज़े से लोगों ने अपनी क्या राय दी है। जो अंतरिम बजट हुआ है तो बहुती अच्छा बात है और किसानों के लिए हमारे जो योवा लोग हैं के सब के लिए बहुती कारगर हैं। लेकिन कहने का ताथ पर यह है कि हर सरकार में कोई ना कोई बजट या कुछी बात को लेकर के मुद्दा उठते रहते हैं। लेकिन उची स्तर से देखना जभी पता लगता है कि कितना जाकर के कारगर हो रहा है। और मैं मांग चलता हूँ कि कारगर ही होगा जब इतना बढ़िया बजट पेस गिया गया है और इसका मैं तहदर से स्वागत करता हूँ और मुझे भी बहुत ही खुशी की बात है जिससे की मतलब ही कि ये बजट आया है सामने और बहुत ही अच्छा बजट है ये हमारे जनता के लिए कितना कारगा रहा है आप इसको कैसे देखते हैं हमारी सरकार दोरा बीजेपी गवर्मेंट दोरा जो आज अंतरिम बजट पेस किया गया है वो हमारे देश में खुसाली की लहर लेकर आएगा तमाम किसानों को मज़़ूरों को गिरामीर शेतर में रह रहे हैं मध्धम बरगिये परवारों को हर तरह से लावकारी बजट है और तमाम तरह की लोगों को इस बजट में सुवधाय दी गई है लोग जो आएकर दाता थे उनको ढ़ाई लागते बढ़ा के पांच लाग रुपए की कमाई पर छूट कर दी गई है साथ मेरी समझ से तो इस बजट से तभी लोग खुद है बिल्कुल हम स्वागत करते हैं तह दिल से इस बजट करते हैं किसानों के लिए इतना बाते करी हैं कैसा क्या है यह अच्छा है यह अच्छा किया है सरकार बहुत अच्छी सरकार चिला रही है गरीबों की मदद कर रही है किसानों की मदद कर रही है और सरकार बहुत अच्छी जलाई है अगले आने वाली भविस में मुझे सरकार बनने की संभावना है बिल्कुल तो परशंट बहुत अच्छा काम किया है सरकार ने और सरकार हमें ऐसी ही चाहिए अच्छा है अच्छा किया है सरकार बहुत अच्छी सरकार चला रही है गरीबों की मदद कर रही है किसानों की भी मंदद कर रही है और सरकार बहुत अच्छी जल लई है अगले आने वाली भविस में मुझे सरकार बनने की संभाबना है ब्रुकुल तो परसंट बजट से लगता है कि आपने सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है सरकार ने और सरकार हमें ऐसी ही चाहिए